Hello friends, welcome back on my channel तो आज हम बात करेंगे बैंबू प्लांट की बैंबू प्लांट जिसको लखी बैंबू या गुड लग प्लांट भी बोलते हैं क्योंकि माना जाता है कि इसमें भगवान श्रीकिश्न और माता लक्ष्मी का वास होता है इसलिए से घर में रखने से भगवान श्रीकिश्न और माता लक्ष्मी दोनों की किरपा प्राप्त होती है बैंबू प्लांट नेगरिटिव एनर्जी को घर से कोसो दूर रखता है और घर में खुशाली लाता है अब बात करते हैं इसकी देख भाल और रख रखाओ की तो इसे डारेक्ट सनलाइट बिल्कुल पसंद नहीं है इसलिए इसे डारेक्ट सनलाइट में और ऐसे कमरे में रखना चाहिए जहां हवा आती जाती हो bamboo plant का हफते में एक बार पानी चेंज करने की जुरत होती है पानी चेंज करते हुए running tab के नीचे plant की पत्तियों और जड़ों को अच्छे से दोना चाहिए और इसके pot को भी अच्छे से clean करना चाहिए और हो सके तो इसमें filter water का ही use करें बेंबू प्लांट की गुलाबी जड़े और हरी पत्तियां इसके हल्दी होने की निशानी हैं इसलिए अगर आपको प्लांट में कहीं भी पीली पत्ती दिखाई दे तो उसे तुरंद रिमूव कर दें तो फ्रेंड्स यह था मेरा छोटा सा वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक करें और सब्सक्राइब मैं चैनल थैंक यू